दोस्तों स्वागत है आप सभी का अनुखे सत्य के इस नई वीडियो में दोस्तों आपने स्टैच्व अप लिवर्टी तो कभी न कभी ज़रूर देखा ओगा पर क्या आप जानते हैं जब हावा की रफ्तार तेज होती है तो Statue of Liberty हिलने लगती है ऐसे ही दिमाग चकरा देने वाले Amazing and Random Facts को जानने के लिए यह वीडियो पूरा अंतक जरूर देखिएगा दोस्तो आपने Statue of Liberty तो जरूर देखा होगा लेकिन क्या आप जानते हैं जब हावा की रफ्तार 80 km per hour की होती है तब Statue of Liberty तीन एच तक हिलने लग जाती है सोचो अगर हावा की रफ्तार इससे ज़्यादा हुई तो क्या होगा दोस्तो अगर आप NCC के बारे में जानते हो तो आपको तो पता होगा की NCC के ज़ंडे में तीन रंग होते हैं और इन तीनों का अपना अलग अलग अर्थ है इसमें लाल रंग का अर्थ सेना के लिए और गहरा नीला नौ सेना के लिए तथा हलका नीला वाई सेना के लिए है दोस्तो ये फैक्ट आपको चोका दने वाला है हर 20 में से एक महिला के चेहरे पर मुहा से निकलते हैं जबकि हर सौ में से एक ही पूरुष के चहर पर मुखासर निकलते हैं और ऐसा क्यों होता है आप सभी को तो पता ही होगा अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट में जरूर बताना जाओ अभी लिख के बताओ कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना दोस्तो ये फैक्ट आपके दिमाग को चकरा कर रख देगा क्या आपको मालूम है जो लोग कोकिन डर्क्स का सेवन करते रहते हैं उनके सरी से अगर उनके हार्ट को बाहर निकाल दिया जाए तो निकलने के बाद भी उनका दिल करी एक दो मिनट नहीं बलकि पूरे 25 मिनट तक धड़क सकता है दोस्तो क्या आप जानते हैं पूरे एसिया में सबसे पहले हौकी का खेल भारत में खेला गया था दोस्तो क्या आपको पता है हौकी का जादुगर की से कायता है अगर आपको पता है तो नीचे कमेट में ज़रूर बताना दोस्तों क्या आपको मालूम है न्यूटन उस समय मातर 23 साल के थे जब उन्होंने ग्रैविटी की खोच की थी जो लोग एस्मोकिंग करते हैं वो सुन लो एक बार आप अपनी जिंदगी खुद खराब कर रहे हो तो फैक्ट ये है जो लोग ज़्यादा एस्मोकिंग करते हैं उनके माते पर ज़्यादा गहरी लाइने नजर आने लगती है अगर वह वैक्ती एक दिन में 20 या इस्ते ज़्यादा सिगरेट पीता है तब दोस्तो आपको तो पताई होगा कि प्रिथवी का जुड़ाबान सुक्र गरह को माना जता है यानि कहते हैं लेकिन ये बात आपको पता नहीं होगी साय क्या आप जानते हैं सुक्र गरह पर एक दिन प्रिथी पर एक साल रहने के बराबर होता है मतलब अगर आप सुक्र गरह पर एक दिन रहोगे तो वो पूरे प्रिथी पर एक साल रहने के बराबर होगा दोस्तो इस वीडियो को दिल से लाइक करके आगे सिया जरू करना अगर आप चैनल पर नहीं हो तो सब्सकाइब करके बैल आइकन को दबा दो क्योंकि हम आपके लिए ऐसी रुचक और मैज़दार वीडियो लाते रहती हैं दोस्तो क्या आपको पता है हमारे स्रेडी में सबसे मूटी चमणी कौन सी है तो दोस्तो आपको बता दू हमारे स्रेडी की सबसे मूटी चमणी हमारे तलो की होती है और वो भी करीब 4 mm तक दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करके आगे शेयर जोल करना अगर आप सेनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल एकल को दबा देना मिलते हैं कि इस नई वीडियो में नई टोपी के साथ तब तक लिए अपना और अपनों का ख्या लखना I love you all